हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। दोस्तों आज के इस पार्ट में हम सीखने वाले हैं सेल ग्रुप, जो कि हमारा ये एक सेल को बढ़ाने और घटाने का काम करता है। सेल ग्रुप में हम पहले सीखेंगे इंसर्ट कमांड। इंसर्ट कमांड कैसे काम करता है, चलिए उसको देखते हैं और सीखते हैं और जानते हैं किस प्रकार से ये काम करता है। सो आइए हम यहाँ से एक डाटा ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एक डाटा है, हमने एडवांस एक्सेल फार्मूला को यहाँ पे ओपन कर लिया। अब ये हमारा जो डाटा है, अब इसी में हम क्या करेंगे, सेल को इंसर्ट कराएंगे, क्योंकि यहाँ पे सेल ग्रुप है और इंसर्ट करने के लिए है तो सेल इंसर्ट कराएंगे। तो यहाँ जैसे आएंगे तो हमको मिलेगा सेल इंसर्ट। यहाँ क्लिक करते ही हमको मिलेगा शिफ्ट सेल राइट, यानी कि जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे और ओके करेंगे तो ये हमारा जो सेल है वो राइट साइड मूव होगा, यानी कि इस साइड में मूव हो जाएगा और इस जो नंबर्स को इस पे कर देगा, ये नंबर को यहाँ कर देगा, इस पे क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार से। ऐसे ही अगर हम यहाँ पे क्लिक किए और यहाँ पे आ गए और यहाँ पे आने के बाद हमने इस पे क्लिक किया शिफ्ट सेल डाउन और कर दिया ओके, तो तुरंत नीचे कर देगा वो ओके करते ही। देख सकते हैं हमारा ये जो नंबर्स है वो नीचे की तरफ डाउन कर दिया। फिर आइए <clears throat> इसके बाद मिलेगा यहाँ पे क्लिक करते ही इंटायर रो, यानी कि यदि आप चाहते हो कि ये जो आपका एक नंबर दिया हुआ है एक और रो आ जाए यहाँ से यहाँ तक, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा और क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पे इंटायर रो पे जैसे क्लिक करके करेंगे ओके, यहाँ पे एक नया रो और आ जाएगा। ऐड करना चाहते हैं नया रो तो ऐड भी हो जाएगा। इसके बाद आप चाहते हो कि एक नया कॉलम भी ऐड हो जाए तो यहाँ पे क्लिक करें, कर दीजिए ओके और इंटायर कॉलम, और आपके सामने एक कॉलम और आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये काम कर रहा है। इसके बाद आएंगे तो यहाँ लिखा है इंसर्ट सीट रो, यानी कि अगर आप चाहते हो कि नहीं हम यहीं से एक रो इंसर्ट करा लें तो यहाँ पे क्लिक करिए और कर दीजिए ओके और एक नया रो आपको दे देगा इंसर्ट करके। आप चाहते हो कि नहीं ये जो आपका लिखा हुआ है कॉस टेन से कोसेक, इसके बीच में एक और भी कॉलम आना चाहिए, तो यहाँ क्लिक करके और यहाँ जैसे क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक आ जाएगा। और अगर आप चाहते हैं ये सीट वन है और सीट एक सीट और आए तो यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा और इंसर्ट सीट पे क्लिक कर दीजिए, ऑटोमेटिक देखिए दूसरा सीट आ गया। और चाहते हैं तीसरा सीट आए तो यहाँ पे क्लिक कर दिए, तीसरा सीट आ गया। ऐसे आप जितना सीट चाहोगे उतना सीट यहाँ पे ला सकते हो। सो इस प्रकार से हम इंसर्ट टैब का इस्तेमाल करके सेल, रो और कॉलम इंसर्ट करा सकते हैं, सीट इंसर्ट करा सकते हैं। और अगले वीडियो में हम सीखेंगे कैसे हम जो इंसर्ट कराए हुए हैं रो और कॉलम और सेल उसको डिलीट कर सकते हैं।
वो डिलीट कमांड से। इसमें आएंगे तो हमारा डिलीट सेल और ऐसे रो कॉलम डिलीट सीट ये सभी मिल जाएंगे। सीट कैसे डिलीट करेंगे, ये सभी कैसे डिलीट किए जाएंगे, कैसे कैसे इंसर्ट किए थे उसको कैसे डिलीट किया जाएगा, ये हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।